क्योंकि गर्मी कैसे शांत होगी, ये तो मैं मई और जून में भी इसको बहुत शिमला बना देता हूँ। इस समय अपना सिर उठाने का प्रयास कर रहे हैं। पाँच वर्ष तक ये सभी लोग बिलों में घुसे थे, दुबके हुए थे। जो थोड़े बहुत कभी सब्जी के लिए निकलता था, पुलिस पकड़ती थी, अगले दिन गले में तख्ती लगा करके आता था, कहा साहब बकस दो, बस सब्जी बेच करके अपना परिवार का भरण पोषण कर लेंगे। आप 10 मार्च के बाद देखना, फिर इनके गले में फिर वही तख्ती लटकती भी दिखाई देगी। और फिर एक गर्मी जो अभी कैराना में और मुजफ्फरनगर में कुछ जगह दिखाई दे रही है ना, ये सब शांत हो जाएगी इसके बाद।
दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो मई जून में शिमला बनाने की बात यूपी के चुनाव में हुई थी। कहीं ना कहीं जो उत्तर प्रदेश के अंदर जिस तरह की धमक दिखाई जा रही थी और उसके बाद योगी को आकर के ये बयान देना पड़ा था और योगी ने कह दिया था कि जो लोग इस तरह की भाषा बोल रहे हैं और जो पांच साल बिलों के अंदर रहे वो कहीं ना कहीं उन बिलों से निकल के फनफना रहे हैं। दस मार्च के बाद मई जून में शिमला बना दूंगा, इस तरह का बयान था। और आज कहीं ना कहीं नाहिद हसन, सही सुना आपने, जो कैराना के अंदर से जब इस तरह की बयानबाजी हो रही थी तभी योगी जी ने कहना पड़ा था। और उसके बाद आज कहीं ना कहीं योगी का बुलडोजर नाहिद हसन के करीबियों तक पहुंच चुका है। नाहिद हसन विधायक हैं, सपा के प्रत्याशी, और उसके बाद अब उनके चाचा पर सरवर हसन, अरशद हसन, अरशद अली, इन तीनों के ऊपर अब कहीं ना कहीं जो बुलडोजर चला है वो बुलडोजर के साथ साथ अब डायनामिक भी चलने लगा है, क्योंकि बुलडोजर में थोड़ा समय लगता है। अब योगी सरकार अब डायनामिक भी उसमें प्रयोग में ला रही है। अब कहीं ना कहीं जो अरशद अली और या फिर सरवर हसन हो या विधायक नाहिद हसन के जो चाचा हैं, उनके ऊपर शत्रु संपत्ति के मामले में जो जमीन को हड़पा था, जिनमें कॉलोनियां काटी थी, जिनमें अवैध जो संपत्ति बनाई गई थी, उस पर अब बुलडोजर चलने लगा है। शत्रु संपत्ति आखिरकार होती क्या है ये आपको पहले पता होना चाहिए। शत्रु संपत्ति उसको कहा जाता है जब कोई देश के साथ अगर कोई युद्ध लड़ा है और उस युद्ध में जो लोग देश को छोड़ करके चले जाते हैं उनकी संपत्ति यहां रह जाती है, उस पर सरकारी अधिकार हो जाता है। और उसके बाद अगर उस जमीन को कोई हत्या ले और उस पर अवैध कब्जा कर ले तो उसको शत्रु संपत्ति के नाम से घोषित कर दिया जाता है। ऐसे ही कैराना के अंदर बहुत सारी जमीन पर नाहिद हसन के परिवार का कब्जा था। अब जो गर्मी चुनाव के समय दिखाई जा रही थी और जिस तरह के बयान चुनावों में आए थे, आज कहीं ना कहीं वो गर्मी अब योगी के बुलडोजर ने शांत कर दी है। शांत करना शुरू हो चुका है।
और ये बुलडोजर अभी रुकने वाला नहीं है। जब तक अवैध संपत्तियों को खाली नहीं करा लिया जाएगा तब तक ये बुलडोजर रुकने का नाम नहीं लेगा। कॉलोनियों के अंदर जब तहसीलदार ने जब मुआयना किया और उसके बाद उस पर कार्रवाई की, अब आपको पता होना चाहिए कि कैराना जैसी जगह पर केवल अधिकारी नहीं गए होंगे, उनके साथ पुलिस भी थी और आर्मी के जवान भी थे, सीआरपीएफ की फोर्स भी साथ में गई थी कि किसी तरह का उनके ऊपर दबाव ना बनाया जाए। कहीं कैराना के अंदर जिस तरीके से गर्मी दिखाई जा रही थी कि वो दोबारा से बुलडोजर पर गर्मी ना दिखाने लगे, तो इस तरह की सुरक्षा के साथ जब बुलडोजर वहां पर धड़ाधड़ चलने लगा तो nareedhasan के जो गुर्गे थे उनके कहीं ना कहीं हड़कंप मच गया। अब हड़कंप मचा तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से समाजवादी के नेता और समाजवादी के जो कैराना के अंदर nareedhasan के जो गुर्गे थे उनके अंदर अब इस तरह का भय बन चुका है कि जिस तरीके से जो गर्मी निकालने की बात कर रहे थे, शिमला में जो ठंड होती है वो अब कहीं ना कहीं कैराना के अंदर वो ठंड का महसूस होना शुरू हो चुका है। जिस तरीके से अगर हम शामली की बात करें तो गुड़ जैसा माहौल, चीनी मिठास जैसा वो शामली, और शामली के अंदर अगर इस तरीके के कड़वे शब्द और धमकियां जिस तरह से आई थी कि पांच साल तक चुप रहने के बाद, और जो धमकियां चुनाव के समय आई कि अगर जाटों ने वोट नहीं दिया तो भुस भर दिया जाएगा, हम कुछ भी बिगाड़ देंगे, इस तरह के बयान जो आए थे और जिस तरीके की धमकियां दी गई थी योगी ने, उसी समय हो सकता है कि अधिकारियों को यह कह दिया गया होगा कि निकाल लो भाई लेखा जोखा, अब इनके ऊपर जो गर्मी है वो गर्मी तो शांत करनी पड़ेगी, अगर गर्मी शांत नहीं होगी तो ये ऐसे काम नहीं चलेगा। हालांकि कैराना से मृगांका भाजपा की जो नेत्री थी वो nareedhasan से वो हार गई। अब कहीं ना कहीं अब कुछ लोग ये भी कहेंगे कि nareedhasan मुसलमान है इसलिए उसके ऊपर बुलडोजर चल रहा है, और जिस तरीके से nareedhasan को चुनाव से ठीक पहले जेल के अंदर डाल दिया तो ये बदले की भावना से इस तरह का कार्य हो रहा है। हालांकि अगर देखा जाए तो यूपी का ऐसा कोई भी जिला नहीं है जहां पर योगी का बुलडोजर नहीं चल रहा हो। योगी का बुलडोजर बराबर कार्य कर रहा है और योगी का बुलडोजर नेस्तनाबूद कर रहा है जो किसी समय अपने आप को बड़े नेता, बड़े अधिकारियों के जो चेले बताते थे, वो उनके ऊपर दे दनादन अब बुलडोजर का काम चल रहा है। जिस तरीके से मनीष हत्याकांड अगर गोरखपुर में होता है और जो अधिकारी उसमें संलिप्त पाए जाते हैं और आय से संपत्ति ज्यादा होने के कारण उनके यहां भी बुलडोजर चला है। ऐसी बात नहीं है कि केवल नाहिद हसन के ऊपर ही चल रहा है, और भी मेरठ में चला, और भी प्रयागराज में चला। जिस तरीके से बुलडोजर का कमाल चुनाव के अंदर देखने को मिला, चुनाव के ठीक बाद और रिजल्ट आने के बाद ही वो गड़गड़ाना शुरू हो चुका था और उसके बाद रिजल्ट आना शुरू हो चुका है। अब वो जो अवैध संपत्ति के ऊपर जो कब्जा किया हुआ है, या नाहिद हसन हो या कोई और हसन हो, उनके पास तक बुलडोजर की धमक जरूर पहुंचेगी। ऐसी खबरों के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।